किस्म की Mold है और वो आप समझते हैं कि इसकी वजह से आपको सारा छत जो है वो रंग करवाना पड़ेगा या आपका जो है वो सारा छत बदनुमा लग रहा है, तो उसको मैं रिमूव करने का एक बहुत आसान तरीका बताता हूँ आपको। इस किस्म का एक मॉप मिलता है जिसके साथ स्टिक होती है जिसको आप एक्सटेंड कर सकते हैं, ठीक है। ये मॉप लें और इसके ऊपर आप ब्लीच स्प्रे कर दें, ठीक है। मैं ये कर रहा हूँ, ये Astonish mould and mildew blaster, ठीक है जी। ये आपको मिल जाती है किसी भी डिपार्टमेंटल स्टोर से, तकरीबन टू फिफ्टी की ये बॉटल है, ठीक है। आप इसको इस्तेमाल करें और फिर उसके बाद आप इसको जो सरफेस है उसके ऊपर लगाएं। मैं अभी आपको बताता हूँ कैसे। ये है वो सरफेस जिसके ऊपर हम लगा रहे हैं, ठीक है। आप खुद देखें अपनी आंखों से, जहाँ जहाँ मैं लगा रहा हूँ वो किधर जा रहा है, ये देखें, इट्स ऑल गॉन। आपको ना यहाँ पे पेंट करने की ज़रूरत है, ना ही आपको किसी क्लीनर को बुला के साफ करने की ज़रूरत है। सिंपली Mold ब्लास्टर से आप मारेंगे और ये सारी आपकी Mold जो है यहाँ से रिमूव हो जाएगी, ठीक है नाज़रीन। ये है बहुत आसान तरीका Mold रिमूव करने का। थैंक यू। ये वही सरफेस थी जहाँ पे Mold था। आप देख सकते हैं कि ये सारा Mold ख़त्म हो गया है और अभी आपको जो वेट पैच है नज़र आ रहा होगा जहाँ पे हमने इसका सारा स्पंज से उसको लगाया। ये सारा इस तरह आपका जो मॉप है वो इस रंग का हो जाएगा। आप इससे ज़्यादा इसको गंदा ना होने दें, फ़ौरन इसको उतार के धो लें और आ, उससे आपका जो छत है वो बिल्कुल क्लीन हो जाएगा, ठीक है। ये मॉप आप देख सकते हैं कि डिटैचेबल है और इसको मैंने डिटैच करके इस तरह उतार लिया है। अब मैं इसको धो दूंगा। नाज़रीन, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो मेरे चैनल को लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू वेरी मच। अल्लाह हाफ़िज़।